हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल में। मैं हूं advocate sunny sharma और दोस्तों आज एक ज्वलंत मुद्दे पर हम बात करने वाले हैं, Second Marriage. Second Marriage को लेकर के सभी के मन में प्रश्न होते हैं, क्योंकि जब आपका एक रिश्ता खराब हो जाता है तो कहीं ना कहीं आप ये तो सोचते ही हैं कि हम आगे बढ़ के Second Marriage कर लें, लेकिन बीच में आड़े आती हैं ये लिटिगेशंस, जो भी आपके मुकदमे मामले चल रहे होते हैं ये सब बीच में आते हैं। और अपना कानून आप जानते हैं कि जब तक पहली शादी से आपका divorce नहीं हो जाता तब तक आप दूसरी marriage नहीं कर सकते हैं, और करते हैं तो आपका पार्टनर Bigamy का मुकदमा आपके ऊपर लगा सकता है। दोस्तों ये एक ऐसा ही मामला है जहां पर एक पार्टनर ने दूसरे पार्टनर पर Bigamy का मुकदमा लगा दिया, लेकिन कोर्ट ने सारे तथ्यों को देखने के बाद वो Bigamy का मुकदमा खारिज कर दिया और उसकी Second Marriage को वैलिड माना। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट निर्णय है और अभी हाल ही का लेटेस्ट निर्णय 2022 का ये मैं आपको बता रहा हूं, और उन सभी लोगों के लिए जो कि फंसे हुए हैं, Second Marriage की सोचते हैं पर कर नहीं पाते हैं, उन सब लोगों के लिए निर्णय बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आखिरी तक वीडियो में बने रहिएगा और यदि आपने अभी तक भी चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल पर जरूर क्लिक कर लें, ताकि फ्यूचर में भी जब भी ऐसे लेटेस्ट videos मैं आपके लिए लेकर के आऊँ उसकी जानकारी आपको सबसे पहले मिले। और दोस्तों आपसे निवेदन है कि इस वीडियो के नीचे लिंक में आपको Instagram चैनल का लिंक मिल जाएगा, वहां पर जाकर चैनल को जरूर फॉलो कर लीजिए। यहां पर दोस्तों एक पत्नी ने अपने पति पर क्लेम किया कि उसने दूसरी शादी कर ली है, जबकि उनके divorce की जो अपील है वो अभी कोर्ट में पेंडिंग है। और ये कहते हुए पत्नी ने उसके ऊपर एक मुकदमा दर्ज कराया 494, 114 एंड 34 IPC में। अब जो पति था वो इस मुकदमे को क्वैश कराने के लिए Section 482 सीआरपीसी में हाई कोर्ट में गया था। अब दोस्तों पूरे मामले को देखा गया, जो फैमिली कोर्ट थी उसने divorce की डिग्री ग्रांट करी और उसने एक अपील फाइल की हुई थी। अब ये अपील अभी फाइनल भी नहीं हुई थी कि पति ने Second Marriage कर ली। अब दोस्तों कोर्ट ने पूरे मामले को देखा क्वेश्चन के टाइम पे कि क्या था क्या नहीं था, लेकिन ये क्लियर था कि फैमिली कोर्ट ने divorce की डिग्री ग्रांट कर दी है। और ऐसे केस में हाई कोर्ट ने भी ये तथ्य देखे और साथ ही कोर्ट ने सारे कानूनों को देखते हुए कि कब आप Second Marriage कर सकते हैं, divorce प्रोसेस में divorce decree के बाद कर सकते हैं, अपील के मध्य में कर सकते हैं, अपील के खारिज होने में कर सकते हैं या अपील की टाइम लिमिट निकल जाने में कर सकते हैं, सारी चीज़ों को देखते हुए ये एनालाइज किया, आखिरी निचोड़ ये निकाला कि भाई जो पति ने शादी करी है वो ऐसा कर सकता है। और जो पत्नी ने केस डाला था Bigamy का, वो केस पूरी तरह से खारिज कर दिया गया, क्वैश कर दिया गया और पति हो गया फ्री, यानी वो Second Marriage में आगे बढ़ गया। तो कई बार दोस्तों ऐसा होता है कि जो लोअर कोर्ट होती है वहां से तो आपको divorce मिल जाता है, लेकिन उसके बाद उसकी अपील डल जाती है। अब दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि अपील भी सालों साल चलती है और बहुत टाइम खराब हो जाता है। तो ऐसे में यहाँ पर पति ने वेट ना करते हुए Second Marriage कर ली और उसकी Second Marriage को कोर्ट ने सही ठहराया, उचित ठहराया और पत्नी ने इसके ऊपर जो क्रिमिनल केस किया था वो क्रिमिनल केस क्वैश कर दिया गया। और दोस्तों इसकी अगर आप विस्तृत जानकारी चाहते हैं तो मैं, मैं जजमेंट का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देता हूं, वहां जाके आप पूरे मामले को पढ़ लीजिएगा कि किन आधारों पर कोर्ट ने ऐसा किया, किन आधारों पर यह केस खारिज किया गया। दोस्तों ये जानकारी आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट साबित होगी और यदि आपका मामला सेम है तो आप अपने मामले में इस जजमेंट का यूज भी कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में नई लीगल जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं, तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.